हेलो एवरीवन, तो बच्चों कैसे हैं आप सब। और आज मैं जस्ट ट्राई कर रहा था कि किसी तरह से लाइव स्ट्रीमिंग इस चैनल पे भी शुरू की जाए। और आप में से बहुत सारे बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं ऑलरेडी अनअकैडमी इंग्लिश चैनल पे, तो आप वहाँ देख रहे होंगे कि किस तरह से स्ट्रीमिंग हो रही है, लेकिन वो अनअकैडमी टीम की तरफ से शुरू की जाती थी। तो I was trying कि यहाँ पे भी वो चीज़ की जा सके। तो उसी कंटिन्यूएशन में एक प्रॉब्लम है ये। एंड अभी हमने recently vector triangle for friction problems हमने देखा है, तो उसी क्वेश्चन को, उन्हीं में से एक क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडिफाई किया है और <clears throat> vector triangle से इसको हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि नॉर्मली अगर ट्रेडिशनल मेथड से आप सॉल्व करते हैं तो बहुत ही तकलीफ देह होता है और दिक्कत भरा क्वेश्चन होता है ये नॉर्मली। तो चलिए ये क्वेश्चन मैंने मॉडिफाई किया, उसी को देख के आगे बढ़ते हैं। तो minimum force required to move the block on the incline plane which is moving with acceleration of a naught and initially block is at rest relative to the frame. तो यहाँ कह क्या रहे हैं कि भाई ये जो ब्लॉक है ये रेस्ट पे है relative to the frame of this incline. And दूसरी चीज़ जो बोली जा रही है, हमको इसको हिलाना है, हमको यहाँ से इसको मूव कराना है, तो कितना मिनिमम फोर्स हमको लगाना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे बढ़िया जो तरीका है वो VECTOR TRIANGLE और जी इफेक्टिव का कॉन्सेप्ट है। तो देखिए जी इफेक्टिव ज़्यादातर बच्चे जानते हैं, तो इसमें जी इफेक्टिव में हम कर क्या रहे हैं, बेसिकली हम इस प्लेन के फ्रेम से इंक्लाइन प्लेन पे बैठ के इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो जिसकी वजह से हमको एम जी जो है वो ऐसे लग रहा होता है और एम ए नॉट का सूडो फोर्स इधर लग रहा होता है। तो ले दे के बेसिकली हम इसको कह सकते हैं कि इफेक्टिव जो वेट पहले एम जी लिया था हमने, उसकी जगह अभी हम क्या ले सकते हैं, एम टाइम्स जी इफेक्टिव। ये ऐसे वेट ऐसे बिहेव करेगा जैसे ये टोटल वेट हो, और इसकी वैल्यू कितनी आएगी भाई, ये ए नॉट बन जाएगा और या एम ए नॉट कर सकते हैं, ये क्या बन जाएगा, एम जी हो जाएगा वेट इसका। तो ये जो बनता है जी इफेक्टिव, ये बनता है A naught square plus G square, root of A naught square plus G square. और हमें ये एंगल भी पता है, बीटा का एंगल मान लेते हैं यहाँ पे, तो ये टैन बीटा जो होता है, टैन बीटा जो है यहाँ पे ये ए not by जी हो जाने वाला है। अब इसके बाद ये क्वेश्चन काफ़ी हद तक पिछला क्वेश्चन जैसा बन जाएगा जो हमने किया था रेगुलर क्लास में, आपको मैंने शेयर भी किया था उसका वीडियो। तो होता क्या है फंडे वाइज यहाँ पे at the time of slipping, तो जो इसमें एजेंट का फोर्स है Just before slipping F agent और इफेक्टिव जो वेट है इसका डब्ल्यू इफेक्टिव मैं लिख रहा हूँ, उसकी वैल्यू कितनी है, m times root of A naught square plus g square and this direction is at an angle of beta. Plus net contact force जो होता है ये सम जीरो होना चाहिए just before sliding start. Sliding होने के बाद ये बदल जाएगा और इस मोमेंट पे ये कॉन्टैक्ट फोर्स अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे होता है, मतलब FRICTION अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे होता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें इसको तो इस जगह पे ये नॉर्मल रिएक्शन है और ये FRICTION है एफ एस मैक्स। तो आप बच्चों इसको देखेंगे कि जो रिजल्टेंट फोर्स है यहाँ पे नेट कॉन्टैक्ट फोर्स जो होता है वो बन जाता है आपका एफ सी, एंड ये एफ सी कितना है, ये एफ सी हमें पता है, ये एफ सी की जो वैल्यू है ये नॉर्मल है और ये हमेशा एंगल ऑफ लैम्डा बनाने वाला है नॉर्मल से, ये नॉर्मल है और ये एफ मैक्स है, वो कितना होता है, म्यू इंटू एन होता है। तो ये जो लैम्डा है एक खास एंगल होता है, इसको tan lambda is equal to mu लिख सकते हैं, angle of friction, angle of repose बोलते हैं इसको। तो अब यार इसके बाद हमें केवल vector triangle कंस्ट्रक्ट करना है और ये बड़ा ही शॉर्ट मेथड होता है इनका। तो सबसे पहले हमें जिसके डायरेक्शन पता है वो लिख लेते हैं, और क्या क्या हमें डायरेक्शन पता है, जैसे ये इंक्लाइन प्लेन की डायरेक्शन तो मैं इसको ऐसे ही एक्सटेंड कर देता हूँ। दूसरी चीज़, हमें ये इफेक्टिव वेट वर्टिकल से बीटा एंगल पे लगाना है, तो मुझे एक वर्टिकल भी क्लियर कट यहाँ रखना पड़ेगा, तो मैंने ये वर्टिकल डायरेक्शन भी डिफाइन कर दी। तीसरी चीज़ जो है कि ये जो एफ सी का फोर्स है जो यहाँ मैंने लिखा है बच्चों, ये एफ सी का फोर्स नॉर्मल से लैम्डा एंगल बनाएगा। तो मुझे एक लाइन, मुझे एक लाइन यहाँ पे line of action of F C बनानी पड़ेगी जो कि नॉर्मल से लैम्डा एंगल बनाएगी। मतलब ये एंगल जो है यहाँ पे ये नॉर्मल बनेगा, ये 90 डिग्री होगा इस प्लेन के, और प्लेन का एंगल हमें पता है यहाँ थीटा होने वाला है, ये नॉर्मल की डायरेक्शन है और इससे at an angle of lambda हमको एफ सी की line of direction, line of action मिलती है। मतलब ये लाइन ऑफ एक्शन अगर मैं बात करूँ बच्चों इसके, तो ये लाइन ऑफ एक्शन किसकी बनने वाली है, एफ सी की बनने वाली है। एक बार इतना काम कर लिया तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ कि ये क्या है, line of action of contact force F C, ये वाली है। एंड ये क्या है, ये है line of action of normal reaction कह सकते हैं। तो चलिए एक एक करके हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं। हमें ये पता है कि ये एंगल हमारा लैम्डा होने वाला है, एफ सी इस डायरेक्शन में ही होने वाला है और कहीं होगा। तो जो फोर्स हमें पहले पता है उनकी डायरेक्शन हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये एम जी इफेक्टिव जो है ये बीटा एंगल पे लगेगा, तो चलिए भैया इसको बीटा एंगल पे हम लगा देते हैं। बीटा एंगल यहाँ से वर्टिकल से बीटा एंगल, और ये क्या है, M times root of A naught square plus G square. I hope ये बात आप सबको समझ में आ रही होगी। तो एक बार हमें ये पता लग जाए तो इसके बाद हम अपने चीप एनिमेशन का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है ये एक क्लोज ट्रायंगल फॉर्म करेगा, tail head tail head tail head करते हुए हमें इनिशियल पॉइंट पे आ जाना है। तो सबसे पहले क्या होगा, हम यहाँ चीप एनिमेशंस का प्रयोग करेंगे, वहाँ देखेंगे कि भाई इस वेक्टर से जुड़ेगा ये, इस वेक्टर से एफ एजेंट जुड़ेगा एम जी इफेक्टिव से, और ये कहीं ना कहीं इस लाइन के रिजल्टेंट पे आने वाला है। तो जब भी ये एजेंट फोर्स मिनिमम चाहिए हमें तो ये इस लाइन पे परपेंडिकुलर बनाएगा। अगर ये इस पे परपेंडिकुलर बना रहा है तो आप देखिए यही मिनिमम है, इससे थोड़ा इधर हुआ तो अलग होगा, इधर हुआ तो अलग होगा। तो यहाँ पे हम जाके 90 डिग्री बना देते हैं इसको। तो ये है एफ एजेंट की मिनिमम वैल्यू, एफ एजेंट की मिनिमम वैल्यू। और इसके साथ ही अब हमको ये भी पता लग गया, ये है एफ सी की वैल्यू। अगर आपसे मैं पूछ लूँ एफ सी की वैल्यू तो आपको पता होना चाहिए। आप देख सकते हो कि यहाँ ये VECTOR TRIANGLE के रूल को फॉलो कर रहा है, तीनों क्लोज ट्राइंगल बना रहे हैं, जीरो रिजल्ट है इसका रिजल्टेंट। तो ये आपका एफ सी इस केस का बन गया, वेरिएबल था, अब इस फिक्स वैल्यू के लिए आया है। तो अब अगर मुझे ये एंगल पता लग जाए तो मेरा आंसर सॉल्व हो जाता है। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये एंगल भैया थीटा दिया हुआ है, तो ये टोटल एंगल जो है यहाँ से यहाँ तक, ये एंगल आपका 90 माइनस थीटा बनेगा। अगर आप इस एंगल को देखें यहाँ से यहाँ तक, ये लैम्डा है और ये कितना है, ये बीटा दिया हुआ है यहाँ से, ये नॉर्मल अलग है और ये इतना ऐसा अलग है। तो मेरे ख्याल से यहाँ अब हम क्या कर सकते हैं, ये 90 माइनस बीटा, ओके, ये 90 माइनस लैम्डा है ये। अगर ये एंगल 90 माइनस लैम्डा है तो यहाँ ये एंगल भी हमारा 90 माइनस लैम्डा ही होगा। तो अगर मैं इससे घटा रहा हूँ, इस बड़े वाले एंगल से इस छोटे वाले एंगल को अगर मैंने घटाया है तो मुझे ये एंगल मिल जाएगा। एंड ये एंगल कितना होने वाला है, ये एंगल होगा आपका लैम्डा माइनस थीटा। यहाँ देख लीजिए 90 माइनस लैम्डा माइनस ये बचा हुआ, तो ये एंगल आ जाएगा। उसके बाद मुझे इस ट्रायंगल में, उसके बाद मुझे इस ट्रायंगल में ये पूरा एंगल पता लग गया। ये पूरा एंगल कितना आने वाला है, ये पूरा एंगल आने वाला है lambda minus theta plus beta का एंगल है। तो जैसे ही मुझे ये पता लगा, मैं तुरंत मेरा आंसर लिख दूँगा, एफ एजेंट की मिनिमम वैल्यू जो है ये बनने वाली है M G effective which is A naught square plus G square, उसका साइन कंपोनेंट आ रहा है, तो sine of ये वाला lambda minus theta plus beta. हमें सारे एंगल्स पता है, हमें सब की वैल्यू पता है, तो यहाँ एक एक करके ज़रा वैल्यू रखते हैं। तो एफ एजेंट ये जो मिनिमम है तो ये हमें कितना मिल रहा है, m times root of A naught square plus G square, और यहाँ पे साइन के साथ आप इस एंगल के एक एक करके वैल्यू को रख सकते हैं। तो लैम्डा कितना है भाई, lambda is tan inverse of mu, theta as it is है, एंड बीटा कितना है, tan inverse of A naught by G. So this is how we have to write the final answer. I hope बच्चों आपको ये सब समझ में आया होगा। आई होप ये आपको समझ में आया होगा कि कैसे इस प्रॉब्लम को करना था, और हमें यहाँ से ये एंगल भी पता लग जाएगा कि ये किस डायरेक्शन में लगेगा। तो ये एंगल आप निकाल सकते हैं, मैं छोड़ दे रहा हूँ आपके लिए, थोड़ा काम तो आपके लिए भी होना चाहिए, क्योंकि हमें ये एंगल पता है, हमें 90 पता है, ये एंगल पता है, तो यहाँ से अगर वर्टिकल डाल के आप चाहो तो ये एंगल निकाला जा सकता है, वो आप लोग कर लेंगे आई थिंक, इतने तो टैलेंटेड हैं ही सारे। तो बच्चों आई होप आपको ये पसंद आया होगा, अपने आप में बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसके अलावा मैंने एक होमवर्क भी दिया था उसमें, तो उसको भी हम लोग देख लेते हैं, वो भी VECTOR TRIANGLE से था, पाथफाइंडर का एक क्वेश्चन था TRICK वाला, तो आई होप आपको याद होगा ये। तो इसमें क्या होने वाला है कि एक मासलेस रॉड थी, एक मास एम था, कैपिटल एम था, और ये ओमेगा से रोटेट कर रहा था। तो क्वेश्चन पूछा गया था मिनिमम ओमेगा हमको बताना था कि कैपिटल एम ये जो नीचे वाला जो है ये स्लाइड कर जाए ग्राउंड में। अब ये भी VECTOR TRIANGLE के ऊपर ही बेस्ड है, तो इसमें क्या करेंगे, यहीं आप बैठ जाइए इस रॉड के फ्रेम में, यहाँ पे आप रोटेटिंग फ्रेम में जब बैठेंगे तो इस मास पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा, बाकी की कहानी वैसे ही चलने वाली है। Normal reaction FRICTION is maximum, ये एफ मैक्स है, म्यू इंटू एन इसकी वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू म्यू इंटू एन हो जाएगी। तो जब ये वैल्यू म्यू इंटू एन होती है तब यहाँ पे ये लैम्डा का एंगल बनाएगा। तो वही VECTOR TRIANGLE को यूज़ करते हुए डायरेक्टली मैं लिख सकता हूँ कि applied force if it is greater than और equal to mu M G by root of one plus mu square. तो the very first result which we are have applied we are using here, and directly वहाँ से मुझे ओमेगा नॉट की वैल्यू मिलती है। एक लाइन में मैं उस बड़े से क्वेश्चन का आंसर लिख सकता हूँ। मैं आपको बताता हूँ कौन सा रिजल्ट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो उस दिन की क्लास में मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपको कराए थे, बेसिकली ये रिजल्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये रिजल्ट यूज़ कर रहा हूँ। इन टर्म्स ऑफ अगर फोर्सेज आप देखो तो वही है F B D, F C, M G and एक एक्स्ट्रा फोर्स। आइए यहाँ देखते हैं, एफ सी, एम जी और वही एक एक्स्ट्रा फोर्स नॉर्मल के अलावा। तो एफ बी डी वाइज दोनों प्रॉब्लम बहुत आइडेंटिकल है, एक लाइन में इसका आंसर लिख सकते हो। और ऐसे ही ये क्वेश्चन है, एक बार जब आपने इसको एम जी इफेक्टिव में कन्वर्ट कर दिया तो फिर से आप अगर फोर्स देखेंगे एम जी इफेक्टिव और ये एफ सी और ये क्या है एफ एजेंट, तीन ही फोर्स हैं, उनका VECTOR TRIANGLE को एनालाइज करके हमने लिखा है और इतना बढ़िया आंसर आया है। तो बच्चों एक चीज़ और है, आप में से कुछ लोग मुझसे पूछते रहते हैं कई बार, तो आपको, अ, एक दिन का ऑफर है एंड, अ, अगर आपको मेरे साथ अनअकैडमी पे कनेक्ट करना है लाइव क्लासेस के लिए तो there is some discount going on and it is valid only till tomorrow. And आप ये वाला कोड यूज़ कर सकते हैं D L one P I O U P I U O S, तो आपको थर्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। तो दैट्स इट यार इस वीडियो में। आई होप आपको समझ में आया होगा कि क्या है ये चीज़, और इस चैनल को अगर आपको ये अच्छा लग रहा है, ये सारी चीज़ें, ये कंटेंट और, अ, जो भी मेरे एफर्ट हैं आप लोगों के लिए, अगर वो आपको पसंद आ रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इन वीडियोस को लाइक करिए और अपने दोस्तों को बताइए इस चैनल के बारे में। और बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जल्दी जल्दी वापस मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ। Thank you.